सबसे ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी और बहुत ही यूनीक तरीके से आज हम आपके लेकर आये हैं पालक की छै बहुत ही कमाल की और एकदम नई नई रेसिपीस जिनको देखकर आप हैरान रह जाएंगे कि पालक से भी इतनी सारी रेसिपीस बनाई जा सकती हैं आप पूरे सब्ताहिन रेसिपीस को ट्राय करेंगे क्योंकि हर रेसिपी एक से बढ़ करेंगे और खाने में इतनी ज़्यादा लाजवाब कि बच्चे से लेकर बढ़े तक इन्हें चाव से खाएंगे पूरी वीडियो लास तक देखना आपको हर एक रेसिपी इतनी ज़्यादा अलग लगेगी कि आप इसे तुरंद बनाना चाहेंगे तो आज के हमारी ये 6 रेसिपीस हरे भरे पालक से बनने वाली है उसके लिए सारी रेसिपीस के लिए हमें यहाँ पर पालक के पत्तों को तोड़ कर लेना है अच्छे से धो लेना है तो सबसे पहली जो रेसिपी है उसके लिए हम यहाँ पर लिये हैं पालक के पत्ते, एक कप दही और एक कप बेसन इन तीनों चीजों का इस्तमाल करके हमारी ये पहली रेसिपी बनेगी चलिए अब इसका एक बहुत ही बढ़िया सा बैटर बनाएंगे तो मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है और इसमें हम डालेंगे चौथाई कप के आसपस बेसन बस 4 या 5 तेबल स्पून ही डालिएगा जादा नहीं डालना है हमें एक बहुत ही बढ़िया सा बैटर बनाना है और जो बाकी बचा हुआ बेसन है इसका हम इस्तमाल बाद में करेंगे तो इसको साइड में रखते हैं और अब जो हमने बेसन जार में डाला था इसके साथ ही हम ये एक कप दही आड़ कर लेंगे दही थोड़ी खटी हो तो जादा आच्छा टीस्ट आएगा इसलिए थोड़ी खटी दही का ही यूज़ कीजिएगा अब सेम कप से नपकर एक कप पानी डाल देंगे और चलिए इसको हम पीस लेते हैं मिक्सी में डालकर एक बावल में भी विस्क करके बना सकते हैं लेकिन विस्क करने के बज़ा अगर जार में डालकर बनाएं तो जादा अच्छा रहेगा और अब चलिए बनाएंगे एक बहुती स्पेशल सा मिक्स्यर उसके लिए एक बड़ा सा बरतन ले लिया है मैंने और इस पे डाल देंगे ये सारे पालक के पत्ते जिसको बारी बारी काट करके यूज किया है आप यहां पर पालक के बजाए और भी पत्तों का इस्तमाल कर सकते हैं जैसे मेथी बथुआ ये सारी चीछे पालक के साथ हमने यहां पर प्यास का इस्तमाल किया है तो प्यास आप हरे वाले भी ले सकते हैं या फिर इस तरीकी के सूखे वाले भी ले सकते हैं लगबख दो प्यास है और इनको लच्छों में काट लिया है ताकि इनके जो स्लाइसेस है वो अलाग अलाग हो जाए अब डाल देंगे स्वात के हिसाब से नमक और चलिए इन सारी चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे थोड़ा सा बेसन डाल करके तो लगबख यह पूरा बेसन मैंने डाल दिया है अभी ज़रुत पड़ेगी तो हम इसमें थोड़ा सा बेसन और एड़ करेंगे टोटल यह पर में 4 टेवस्पून बेसन फिर से डाल रही हूँ क्योंकि जो मिक्सर हमारा बनकर तयार हो रहा है वो बहुत ही सुखा सुखा सा है यह देखें जब तक यह अच्छी तरीके से बाइंड ना होने लगे तब तक हम इसको मिलाएंगे अच्छे से अब यह आप डालेंग और अब मैंने आपर तेल गरम होने रख दिया है तेल हमारा अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पर गरम हो गया है तो देख सकते हैं पालक का जो मिक्षर मैंने बना कर रखा था थोड़ी दिर साइड में रखने के बार यह कुछ इस तरीके से गीला हो गया है इसमें मैंने एक साइड से सिख गये हैं तो हम इनको टॉन कर देंगे और बढ़िया से इनको पका लेंगे एकदम गोल्डन और क्रिस्प होने तक और देख सकते हैं पकोडिया हमारी सारी तैयार हो गई है एकदम क्रिस्प और बहुत ही सुनेरी हो गई है तो चलिए इनको हम निकाल लेत यह देखें, यह पकोडियां ऐसे भी खाने में बहुत टेस्टी लगती है, लेकिन आज जो हम रेसिपी लेकर आए है न वह आप खाने के बाद तो बार-बार बनाएंगे और इसके फैन हो जाएंगे, रेसिपी अगर पसंद आ रहे है तो जरूर से लाइक और शेयर कर दीजे तेल डालने के बाद आदी चोड़ी चमच जरसो के दाने और एक विंच के आसपस हिंग डाल देंगे, थोड़ी से करे लिफ्स या फिर आप तेज पत्ता भी यूज कर सकते हैं और इनको अच्छे से क्राकल होने देंगे, जैसे ही क्राकल हो जाते हैं इसमें आदी चोड़ ये देखिए, ये जो मिक्शेर है इसमें लगबग डेड़ कप के आसपस हम पानी डालेंगे ताकि जो बैटर हमारा एकदम पतला हो जाए, अच्छी तरीके से इसको मिक्स करेंगे ताकि जो हल्दी है उससे इसका कलर एकदम यलो हो जाए, अगदम बढ़िया सा कलर आ जैसे हम कड़ी बनाते है बिल्कुल वैसा ही करना है लेकिन कड़ी ये दही वाली है जिसमें हमने जादा दही और कम बेशन का यूज किया है इसमें मैंने आधा कप पानी फिर से डाल दिया है और देख सकते इसका कलर एकदम बढ़िया सा होगे जैसे हमें कड़ी चाहिए बिल्कुल वैसे ही तो अब अब फ्लेम को बढ़ाएंगे और इसे हम एक से दो उबाल आने तक पकाएंगे थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते रहिएगा ताकि जो कड़ी है वो खराब ना हो या फिर जले नहीं या फिर जादा गाड़ी नहीं तो अब कड़ी में अच्छ से मिला लेते हैं और अब यह देखिए एक से दो उबाल आने लगा है इसमें बड़ी आसा उबाल आने तक हम इसको पकाएंगे ताकि जो बेसन है अच्छी तरीके से कुख हो जाए तो यह जब उबलने लगे तब हम इसमें डाल देंगे हमारे तयार कियो एक्रिस्प से यह पालक के पकोड़े यह देखिए और जैसे पकोड़े डालेंगे हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे क्योंकि पकोड़े बहुत जादे नरम हो जाएंगे अगर आप इनको इसी तरीके से डाल कर पकाएंगे हम इसको डाल देंगे पकोड़ों को और गैस का फ्लेम बंद कर दे अच्छी तरीके से इनको भून लीजे और तड़का तयार है गर्मा गर्म हम इन तड़के को अपनी करी के उपर डालेंगे और आप देख सकते हैं इसका लुक कितना जादा डिलीसे से और तड़का डालने के बाद इसकी जो टेस्ट है इसकी जो लुक है वो कई गुना खाने के बाद तो आप इसे भूली ने पाएंगे और बार बार बनाएंगे यह बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं आप एक बड़ जरूर बनाएए चलिए मैं आप उन्हें तोड़कर दिखाती हूँ जो बढ़ियां हमने इसमें डाली थी वो कितनी जादा नरम हो गय हैं एक बार आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजेगा मुझे उम्मीद है आपको यह बेहत पसंद आई होगी अगर अच्छी लगी है तो जरूर से ट्राइ कीजेगा और लाइक कीजेगा चलिए अब हम बनाएंगे हमारी दूसरी रेसिपी जो इससे भी जादा हो जाएं पांच मिनट के बाद आप देख सकते हैं इन पत्तो को हमें सॉफ्ट करना है इतना जादा इसको नहीं छोड़ना है पानी में कि एक दम पानी ठंडा हो जाए पानी जब हलका ठंडा हो तभी हम इसमें से यह पत्ती निकाल देंगे बस इस जैसे सॉफ्ट होते है तब ही हमें निकालना है पानी को एकदम ठंडा होने तक का बेट नहीं करानी तो पत्ती जादा गल जाएंगे इसको मैंने डाल दिया मिक्सी के जार के अंदर देख सकते हैं सारा पानी निकाल दीजे और अब इसमें डालेंगे दो हरी मिर्चे आपको अपने सबसे जितना तीखा बनाना है आप डाल सकते हैं इसमें डाल देंगे एक छोटी चमच जीरा आप यहां पर लेसुन का इस्तमाल भी कर सकते हैं लेकिन हम इस पूरी में लेसुन का यूज नहीं करेंगे सिफ जीरा और हरी मिर्च डाल कर इसका एकदम बारिक पेश्ट बना लेंगे तो य आठा लगाएंगे आठा लगाने के लिए मैंने एक बड़ा से बरतन का यूज किया है आप भी किसी परात वेगर का यूज कर जिसे की अच्छी तरीके से आठे को मसल मसल कर तयार किया जा सके इसमें मैं डाल रही हूँ दो कप गेहू का आठा आठा आप मल्टी क्रिन आठ होना चाहिए आपको ध्यान रखना है कि दो कप के साथ सिर्फ और सिर्फ चार टेबल स्पून ही सूजी डाले नहीं तो आपकी पूरियां बहुत खस्ता हो जाएंगी अब इसमें डालेंगे इस वात के साब से नमक एक चूटी चमच आजवाएं जिसको हलका सा हाथों पर बहुत ही बढ़िया खुश्बू आती है जादा मट डालिएगा एक चोटी चमच काफी होगा अब इसमें डालेंगे एक चोटी चमच भूनी हुई ये मैश की हुई कसूरी मेथी जिसे की पूरियों में बहुत ही अच्छी खुश्बू भी आती है तो जरूर डालिएगा जादा नहीं सिर्फ एक चोटी चमच अब डाल देंगे एक चोटी चमच चीनी का पाउडर हलकी सीमिठास के लिए और सारे शीजों का टेस्ट बैलन्स करने के लिए यहां पर स्पेशल मसाला मेरे पास सांबर मसाला जिसे की पूरियों का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता ह अब थोड़ा सा चटपटा टेस्ट एने के लिए एक चोटी चमच आमचूर पाउडर एट कर लेंगे आप नीबू का रस भी यूज कर सकते हैं इसकी जगब पर सांबर मसाना डालने से पूरियों में बहुत ही गजब का स्वाद आता है तो जरूर डालिएगा अब चलिए हमसाले और पाला की पूरी को बढ़िया से आथे और सूजी के साथ मिक्स करेंगे हाथोगे मतय trauma रिचे टी के अच्छी तारिकी असमें मिक्स हो जा अच्य टीका से असमें पैला लिया है अब इसमेन डाले गी ठीले तो लगभग एक चोटी चमच के आसपास मैंने Dशी घी बढ़िया से पिग लाकर इसमें डाल दिया है चलिए सारी चिजों को अच्छे से मिलाएंगे और फिर हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर एकदम सॉफ्ट सा आटा लगाएंगे पूरियों के लिए हम इसा टाइट आटा लगाते हैं लेकिन हम यहाँ पर थोड़ा सा गीला आ तो अभी मैंने आटे को थोड़ा लगा लिया है अभी हम इनको थोड़ी दिर रख देंगे जिससे की बढ़िया से जो सूजी डाली थी वो बढ़िया से इसमें पूल जाए और इसका टेक्शर है वो एकदम पॉफेक्ट हो जाए जैसा हमें पूरी के लिए चाहिए तो पा देखिए एक ही साइस के मैंने चोटी चोटी लोईया तयार कर ली है ताकि जो पूरिया बने वो एक समान बने और फूली फूली बने अब इनको बेलने के लिए सूखा आटा नहीं थोड़ा सा तेल डाले और पूरिया जैसे आपको बड़ी साइस की चोटी साइस की पसंद हो उनको बेल लीजिए हम इसा पूरियां डालते समय ध्यान रहे कि तेल आपका पॉफिक गरम होना चाहिए देख रहे मैं इस तेल में एक लकडी का स्पैचला डाला था जिससे की बढ़िया से बबल्स आ रहे हैं तो यह पॉफिक टाइमिंग है पूरियां डालने का अगर आ आप देखेंगे एक दम बलून की तरफ फूल कर तयार होती है एक एक पूरी एक भी नहीं फूटेगी इसकी गैरंटी ले लो आप सारी पूरियां इस तरीके से लाल लाल थोड़ी सी कर लीजे और देख रहे हैं कितनी मज़ेदार तरीके से फूल कर तयार हो रहे हैं मैं आ वे स twenties थेन आपको आपको कर दिखाती हूं जबvenir सहने कर दों हैं मैं आपको फुली फुली सी धाली लेकिक अ क्या ये walked बहुत शबंत भुम्हा कई गुना टेस्टी हो गई है तो इंदर से एकड़ में के वहाइए देख 해도 ए तरीके से ये पालक की पूरिया बनाईए देखना सभी को पसंद आएंगी किसी भी सबजी के साथ आप इन्हें आचार के साथ परोज सकते हैं रेसिपी पसंद आए तो लाइक जरूर करना चलिए बनाएंगे इकदम नए तरीके की पालक वाली गोबी जिसको आपने आज से प पेस्ट और ये पेस्ट बनने वाला है पालक से तो मैंने यहाँ पर दो से तीन कप पालक डाल दिया है आप अपने हिसाब से कम जादा डाल सकते हैं पत्ते ही लेने है डंठल नहीं लेना है अच्छे से दो कर लेना है और अब डालेंगे तीन से चार लैसुन की कलिया चलिए थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका स्मूध सा प्यूरी तयार करेंगे, तो यह देखिए हमने बढ़िया सा पेस्ट तयार कर लिया है, इस हेल्दी से पेस्ट को अभी रख लेते हैं साइड में, और चलिए बनाते हम इस बहुत ही शांदार सी सबसी को, तो अभी मैंने क एक लेयर गोबी के उपर आ जाए, ताकि बढ़िया से जो गोबी है, वो क्रिस्प हो जाए और गोल्डन हो जाए, तो इसको हम ढग देंगे और थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते हूँ इनको फ्राय कर लेंगे, यहां देखिए थोड़ी दिर मैंने ढग दिया था और इन अगर आप आलू का इस्तमाल करें तो आलू को भी इस तरीके से फ्राय करके लेना है, अब जो कड़ाई में थोड़ा से तेल बच किया था, उसमें मैंने दो टेबस्पून तेल और एड़ किया है, और अब तेल जैसे ही गरम होता है, इसमें डालेंगे एक चोटी चमच, ज तो मैं आपर थोड़ी सी रसिपी को क्रीमी वरा रही हूं, इसलिए थोड़ा सा तीखा में जादा बनाऊंगी, तो चार हरी मिर्चे मैंने ली है, अच्छी तरीके से इनको भून लेंगे, जैसे कि अद्रक का कच्चा टेस्ट निकल जाए, आप चाहें तो चॉप करके ले प्याज को थोड़ी दिर जादा पकाना है, ताकि अच्छे से नरम हो सके और गोल्डन हो सके, तो देख सकते हैं, प्याज हमारे अच्छी तरीके से भून गया है, बढ़िया सिक्तम कच्चे टेस्ट नहीं रहें इसमें, तो आब इसमें थोड़ी से सूखे मसाले अड़ कर बढ़िया कलर आएगा, थोड़ी सी हल्दी, कस्मेरे लाल मिर्ज पाउडर इसलिए डाला है मैंने, ताकि इस सबजी का कलर हारा ना हो, थोड़ा सा रेड में आए, अब डाल लेंगे इसमें किचन किंग मसाला, एक ठोटी चमच के असपस, और इस सारे मसालों और सारी मसालों के साथ, मिक्स करके इनको तब तक पकाएंगी, जब तक इनका कलर चेंज ना हो जाए, और जो ग्रीन पेस्ट है, वो कस्मेरे लाल मिर्ज की वज़़े से आप देखेंगे, थोड़ी देर के बाद ही, एकदम बढ़िया भुन कर तयार होगा, तो इस पेस्ट को मैं अच्छी तरीके से पकाना होगा जब तक इनको तेल ना छोड़ दे साइट से, तो एक जिगए इकठा कर लिया है, मैंने चरी ढख देते हो और फ्रेम को एक्दम कम कर लेंगे, ताकि ये अच्छी तरीके से भुन जाए और थोड़ा सा ड्राइ हो जाए, तो यहां देखें मैंने तीन-चार मिनेट के लिए इनको धीमियाच पर शोड़ दिया था और ये बढ़िया से ड्राइ हो गया है, अच्छी तरीके से हमारे पाला का पेस्ट भुन करके देख सकते हैं, तो अब इस से स्टेश पर हमें डाल ला होगा टमाटर की प्यूरी, तो अगर आप टमा मिक्स करेंगे, और अब इस मसाले को इस पेस्ट को तब तक हमें भुनना है, जब तक जो टमाटर है वो भी अच्छे से कुक हो जाए, और ये पूरा मसाला जब तक तेल नहीं छोड़ता, यानि कढ़ाई को छोड़ने ना लगे, तब तक हम इसे पकाएंगे, तो ये देख अब इसमें बारी आती है पानी डालने की, तो मैं आप लगबग आधा कप के आसपास पानी डालूँगी, ताकि जो ग्रेवी है वो हलकी सी पतली हो जाए, और फिर हम इसमें डालेंगे हमारी भुनी हुई गोबी, तो ये सारा गोबी मैं इसके अंदर एड़ कर लूँगी अगर आपने आलू का इस्तमाल किया है तो आलू भी आप इस स्टेश पर डाल सकते हैं, चली सारे मसालों को गोबी के साथ अच्छी तरीके से मिलाएंगे, और अब इसको अच्छी तरीके से हमें कुप करना होगा, क्योंकि जो गोबी है वो भी कच्ची है, तो इनको अब फ्लेम को एकदम कम करके 5-6 मिनट तक वेट करेंगे, और ये देखें, 5-6 मिनट के बाद सबसी का लूक देखें, रक्कन हटाते ही तिनी लाजवाब इसकी खुश्बू है और इसका टेस्ट तो बहुत बहुत आसम है, इसको देखके ही लगता है, देख रहे हैं, कितनी और आप इसकी गोबी की सबजी आपने पहले कभी न तो देखी होगी और नहीं कभी खाई होगी, खाने के बाद आप इसके फैन होचाएंगे, और हर बार ऐसे ही बनाएंगे, तो चलिए ये रेसिपी आप जरूर से बनाएंगे, किसी भी रोटी पराथे चावल के साथ पर तो मैंने हर दिन एक पत्ते डाल दिया आप चाहें तो पुदीना भी आट कर सकते हैं इसमें, दो लेसिन के का लिया और एक सी डेढ़ी जितना अधरक का टुकड़ा, आप चाहें तो लेसन को हटा सकते हैं, अगर नहीं खाते हैं तो दो हरेमिश डालेंगे, तीखा आपने चीनी भी डाल सकते हैं, एक छोटी शमच, जिससे इसका टेस्ट बहुत जादे बढ़ जाएगा, एक टेबस्पून पानी डालेंगे और इसका हम एक बार एक सा पेस्ट तयार कर लेंगे, तो चलिए इनको हम पीस लेते हैं, ये देखे, पेस्ट हमारा ब्रकुल तयार है, इनको हम निकाल लेते हैं, एक बड़े से मिक्सिंग बोल के अंदर, ये देखे, हमने इसमें नमक अभी आड़ नहीं किया है, अब मैं इसमें डाल रहे हूँ चार से पांच टेबस्पून बेसन, बेसन के जगापर आप चाहें तो गेहों का आटा भी ले सकते हैं, वैसे भ जीरा, चाही तो अजवाइन ले सकते हैं, जीरे की जगह पर, और अब हम इन सारी शिजों को अच्छे से मिक्स करेंगे, पानी का इस्तवाल एकदम कम करना है, और गाढ़ा से गाढ़ा गोल हमें बनाना है, थ्यान रहे हैं, इसमें गुठलिया ना हो, बढ़िया से फेट क तयार कर लीजे, आप इनको हाथों से इस तरीके से उठा कर देखेंगे, तो यह बहती हुई कंसिस्टेंसी नहीं, बलकि इस तरीके से गाढ़ी रहेगी, तो आप इनको ऐसे ही घोल कर तयार कीजेगा, यह ग्रीन पेस्ट बहुत ही चटपटे होते हैं, और हमारे रेसिपी को एकदम शांदार बनाएंगे, तो यहां मैंने लिए है रोटी, और आप बच्ची रोटी भी ले सकते हैं, फिर रोटी आप बना कर भी ले सकते हैं, या फिर आप मैदे के भी यह रोल्स बना कर रेडी कर सकते हैं, तो मैंने आपर यह तीन नॉमल रोटीया ली हैं, जो ग ये healthy हरे हरे से पालक हम इन रोटियों के उपर इस तरीके से लगा लेंगे आप जादा मात्रा में भी लगा सकते हैं और पालक के पत्तों को काट के भी रख सकते हैं मैंने इस तरीके से साबूत साबूत रख दिया है पत्तो के उपर वापस से हम ये कोटिंग कर देंगे बेसन की ताकि पत्ते अच्छी तरीके से सेट हो जाएं इसमें और ये और भी ज़्यादा चट पटे लगें बढ़ियास इनको कवर कर लीजे इस तरीके से और बस फटा फट से हम इनको टाइटली रोल कर देंगे जैसे हम इस तरीके से काठी रोल वगरा बनाते हैं बस वैसे ही बहुत ज़्यादे शांदार बनती है ये रेसिपी आपने पहले कभी नहीं देखी होगी तो एक बर जरूर बनाना बच्चे अगर पालक नहीं खाते हैं तो जरूर से खाने लगेंगे दोनों साइड हम जो बचा हुआ बैटर है लगाते जाएंगे और इसी तरीके से सारे रोल्स बनाकर रेडी करेंगे जहां भी आपको लगे आप ये बैटर डाले और अच्छी तरीके से इनको स्टिक कर लें देखिए हमारी एक रोटी तयार है इसी तरीके से सारी रोटी या हम बनाकर के तयार कर लेंगे और अब इनको हम healthy तरीके से बनाने वाले हैं तो इनके उपर बचा हुआ ये सारा बैटर हम लगा देंगे तो देखिए हम इनको पांच मिनिट बस स्टिम करेंगे, फटा फट से ये कुक हो जाते हैं, क्योंकि रोटी तो पकी ही है, हमें सिर्फ बैटर को ही पकाना है, देखिए पांच मिनिट में अच्छी तरिके से ये स्टिम हो गए है, बढ़िया से उपर के लिए कुक हो चुकी ह तो अब इनको निकाल लीजे, लिकिन अभी ये खाने के लिए बिल्कुल तयार नहीं है, हम क्या करेंगे, तब ये पर थोड़ा सा तेल डालेंगे, हल्दी बनाना है तो कम तेल में बनाएंगे, और अब इनको बढ़िया से उलट पलट कर क्रिस्प कर लेंगे, बहुत ही ज करने के लिए इनको बीच से इस तरी किसे टुकडो में काटे और आप लेयर्स देखें इनके, कितने ज्यादा सुंदर लग रहे हैं और खाने में भी बहुत ज्यादे चटपटे हैं, आपने अभी तक इसे नहीं खाया है, तो एक बार जरूर बनाना ये आपको बेहत जैसी अच्छे से गरम हो जा इसमें डालें, जीरा और दो से तीन हरी मिर्चें, मिर्च जैसे भून जाता है इसमें डाल देंगे प्याज, तो मैंने पतले पतले प्याज काट के लिए हैं, तो एक बड़ी साइस का प्याज डाला है हमने, प्याज अगर आप नहीं खाते है तो आप इनको हटा सकते हैं, प्याज को अच्छी तरीके से हम तेल में भूनेंगे, जिससे कि ये जल्दी से भून कर एकदम गोल्डन और ट्रांस्लूसिंट से हो जाएं, और ये देखें, प्याज हमारे हलके से भून गए हैं, तो अब इसमें लेसन अधरक का पेस्ट एक चोथाई चोटी चमज गरम मसाला या किचन किंग डाल सकते हैं, और एक चोटी चमज हल्दी पाउडर, अब यहाँ पर इसमें बाइंडिंग के लिए दालेंगे दो बड़ा चमज बेसन, बेसन डालने से टेस्ट भी बढ़ता है और अच्छी सी इसमें बाइंडिंग तो जरूर से डालिएगा और अब इन सारे मसालो को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर पका देंगे ताकि बेसन बढ़िया से भुण जाए, इनकी खुस्बू से ही पता चलेगा, यह बेसन अच्छे से कुक हो गया है, जैसे ही सारी शीचे पक जाती है, इ इतने भी आपको पसंद आया, आप ले सकते हैं, थोड़ी देरिन को ढख कर पका लें और चलिए हम आटा लगाएंगे, तो मैंने आप पर डेड़ कप गीहू का आटा लिया है, आप तो कप भी ले सकते हैं, और इसमें हम डालेंगे आदी छोड़ी चमच आजवाइन, आद घी भी डाल सकते हैं, जिसे कि आटा हमारे दम सॉफ्ट हो, अब इसको एकदम हेल्दी और कलरफुल बनाने के लिए बी टूट का इस्तमाल करेंगे, योगि बच्चे चुकंदर बिल्कुल नहीं खाते हैं, और उनको खिलाने का ये बहुत यासान सा तरीका है, तो मैंने ए चुकंदर को बारीक बारीक ग्रेट कर लिया है, और अब क्या करेंगे, इसको आटे में ही डालकर हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिसे कि हमारी रेसिपी एकदम कलरफुल बनेगी, हल्दी बनेगी, और टेस्टी तो होगी, सारी शीचो को अच्छे से मिला लेंगे, और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एकदम सॉफ्ट सा आटा हम डगा कर तयार करेंगे, ये देखें, और हमारी स्टफिंग भी एकदम बढ़िया चटपटी सी हो गई है, पालक एकदम अच्छी तरीके से कुक हो गया है, लेकिन आप देख सकते हैं, ये काफी गीला है, क्यों बढ़िया से मिक्स करेंगे, हमारी एकदम चटपटी सी स्टफिंग तयार है, एकदम मज़ेदार, आप इस स्टफिंग को रोटी के साथ में भी खा सकते हैं, ये बहुत ही चटपटे लगते हैं, लेकिन आज हम अपनी नई रेसी भी बनाने वाले हैं, तो आप इसको जरू के साइस के तोड़ने हैं, और अब प्लेटफर्म पे थोड़ा सा सूखा आटा लगा कर हमें इसको इकदम पतला सा बेलना है, रोटी से भी पतला, तो जितना पतला आप बेल सकें, आप इनको थोड़ा बड़ा और पतला बेल लें, और अब मैंने बेलने के बाद एक रोट लेयर लगाईए, और अब हमारी तयार की हुई है, गीली-गीली सी चट-पटी सी मज़ेदार से स्टफिंग हम इसके उपर इस तरीके से बिछा लेंगे, धेर सारी स्टफिंग डालनी है, कंजूसी नहीं करनी है, और अब इनको हम फोल्ड करेंगे, तो आप ट्राइंगल म तो यहां देखिए, मैं इनको कवर कर लूँगी, और अब इनको बेलना बिलकुल नहीं है, नहीं तो फट सकते हैं, क्योंकि स्टफिंग एकदम गीली सी है, लेकिन खाने में यह बहुत ज़्यादा शांदार लगते हैं, बच्चों को आप टिफिन में भी दे सकते हैं, अच्छे से क्रिस्प होने तक पकाना है, ताकि जो रोटी है वो एकदम बढ़िया मज़ेदार क्रिस्पी हो जाए, और यह देखिए, एकदम ट्राइंगल से बहुत ही कलरफुल, हमारे हेल्दी से यह पराठे बनकर तयार है, आप इनको बच्चों को टिफिन में दे सकते ह खुद भी टिफिन ले जा सकते हैं, लंच डिनर कभी भी आप इन्हें ट्राय करें, और स्टफिंग इतनी गजब की है ना कि आप इसको भूली नी पाएंगे खाने से, यह देखिए, कितनी ज़्यादा गजब की लग रही है ना, ऐसे पराठे आपने आज तक कभी नी खाय होंगे, एक बार जरूर बनाना, आपको यह भी बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे, और अगर पसंद आया तो शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब करना बिटकूर मत बोलना, चलिए अब हमारी नेक्स्ट रेसिपी हम बनाएंगे, जो बहाँ ज़्यादा टेस्टी आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं, और कोई से भी बेसन का इस्तिमाल कर सकते हैं, अब इसमें मसालों में डालेंगे आदी चोटी चमज जीरा पाउडर, लगभग चोथाई चोटी चमज हल्दी पाउडर, आदी चोटी चमज से थोड़ा सा कम हम इसमें, कस्मेरी लाल पाउडर ताकि कलर अच्छा है और बिल्कुल थोड़ा सा एक तियाई चोटी चमज गरम मसाला या फिर किचन किंग मसाला एट करेंगे अब डालेंगे इसमें घिसी हुई अद्रक लगबग एक चोटी चमज के असपास बढ़िया से कूट कर लिया है मैंने दो हरे मिर्च बा सारी चीजों को हम मिला लेते हैं जैसे सारी चीजे मिक्स हो जाएंगी हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे ध्यान रहें बहुत जादा पानी कास्तमाल नहीं करना है थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिए और इसका हम एकदम गाढ़ा सा बैटर तयार करना ह बहुत ही फ्लोइंग नहीं होना चीए क्योंकि पालक और जो लॉकी है ना उसमें भी कावी सारा जूस होता है तो यह मिक्षर हमारा जादा गीला ना हो जाए इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालिए तो कुल मैंने आपर चौथाई कप से थोड़ा सा जादा पानी का इस्त सब्सक्राइब जाता जाता है अब इसमें डालेंगे हम अपने कटे हुए पालक और सिर्फ पालक ही नहीं इसको और जबह дело हएं के लिए हम इसमें डालेंग लॉकी तो मैंने हाप पर आधा टुकडा लॉकी को कदू कस कर लिया है जटै करके लौकी डालने से इसमें बहुत ही गजब का टेस्ट आता है और अब इसमें जो भी सबजियां हमें आपको लगे आप चाल सकते हैं मेथी डाल सकते हैं मैंने यापर दो बड़ा चमच धनिये के पत्ते डाल दिये हैं अब डालेंगे इसमें नमक स्वाध के साब से और थो यहां से मिक्स करेंगे पानी का इस्तमाल नहीं करना है बस एक बार अच्छी तरीके से इनको हम मिला लेंगे और अब इनको को करने के लिए मैंने यह पर यह स्टीमर वाली प्लेट ली है आप कोई भी नॉर्मल थाली ले सकते हैं और अब इस चटपटे से बैटर से हम पानी डाल दे दो कब पानी जैसे उबलने लगेगा हम यह प्लेट यह थाली जुसमें भी आपने वडियों को डाला है उसको रख देंगे और 5-6 मिनट के लिए हम इनको स्टीम होने देंगे जल्दी से यह फूल कर तयार हो जाती है तो चलिए 5 मिनट के बाद देखेंगे यह देखिए बढ़िया एकदम अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुकी है और बढ़िया से फूल कर तयार हो गई है कच्ची बिलकुल नहीं है और आप उनको इस तरीके से चमबची अचाकू से प्रिक करके देख सकते हैं चलिए इनको थोड़ा ठंडा होने देते हैं और अ आप चलिए बिना पानी डाले इनको हम कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे पानी बिलकुल मत डालिएगा नहीं तो उतना ही आपको पकाने में टाइम जाएगा बढ़ियास इनको मैंने कोर्सली ग्राइंड कर लिया है और अब हमारा ये पेस्ट एकदम बढ़िया तयार हो गया लगभग एक से दो कप के आसपस और इसको भी हम चलिए पीस लेंगे थोड़ा पानी डाल सकते हैं आप चाहें तो तो चलिए एकदम बारीक सा पेस्ट हमें इसका तयार करना है पालक पीस के तयार हो गया इसको अलग बोल में निकाल कर साइड में रख लें और अब देखिए जो हमने वड़ियां तयार की थी कितनी जादा नरम बनी एकदम रूई की तरह आप इनको बढ़िया से पेटेंगे तो आपको इसमें सोड़ा डालने के ज़ुरत नहीं पड़ेगी लेकिन अगर थोड़ा सा सोड़ा डाल देंगे तो आपकी वड़िया भी इसी तरीके से न अब इनको थोड़ी दिर मिलाएंगे तेल में और अच्छी तरीके से भूनेंगे जब तक कि प्याज लैसून और हरी मिर्च का कच्छा टेस्ट ना खतम हो जा तो धीमियाज कर ले और इसको हलका सा भून लेते हैं लगबग 2-3 मिनिट के असपस और ये देखें मिक्षर हम ज्री चुहत सी कच्छी चला टालेंगे जिरा आथ्टी जमची अदि च्छे जोटी जमचैस उम डालेंगे दिंक हम ब्रॉट काफ़ी केलर जिसे की कलर काफी अच्छी उसकी है पालक भी कच्छा था तो इसको पकाना बहुत ज़रूरी है तो हम फ्लेम को कम रखेंगे और इसको लगातार इस तरीके से मिला लेंगे थोड़ी दे ढग देते हैं ताकि अच्छे से कुख हो जाए और दो-तीन मिट के बाद देखिए काफी अच्छे तरीके से डहीत कि अच्छे से कुख हो चुके है, तो अप्लेम को थोड़ा सा कम कर लेते हैं और इसमें डालेंगे अब दही, तो दही को मैंने फेट कर लिया है लगवग तीन बड़ा चमश दही लिया है मैने, आप चाहें तो दही को छोड़कर टमाटर का पेस्ट भी डाल सकते हैं तो मैंने आपर दही इसलिए डाला है ताकि जो ग्रेवी बनेगी ने वो थोड़ी सी क्रीमी बनेगी और टेस्ट भी बहुत जादा अच्छा आएगा तो आप चाहें तो दही के बजाए टमाटर का पेश्ट भी ले सकते हैं चले हम सारी जोक अच्छे से मिलाएंगे और अब दही को भी अच्छी तरीके से कुक करना होगा जब तक की दही से घी ना रिलीज होने लगे तो धकन लगा देते हैं और लगभग दो मिनट तक हम इनको धीमी आज पर इस तरीके से पकने देंगे क्योंकि मसाले जितने अच् तो पानी अपने एक छान उसार जितना आपको अच्छा लगे ग्रेवी आप डाल सकते हैं मेनिया पर आधा कब पानी का इस्तिमाल किया है अब इसको डाल कर अच्छे से मिलाएंगे थोड़ा सा हम पतला ग्रेवी रखेंगे क्योंकि जो बढ़िया हम इसमें डालेंगे तो तो ये पानी को यानि रस को जादा अब्जॉब करेगी तो जब सब्जी ठंडी होगी तो ये जादा हार्ड हो जाएगा ग्रेवी मतलब गाढ़ा हो जाएगा तो आदके साब से नमक आट करेंगे और थोड़े से हरे धने के पत्ते और अब इनको मिक्स करेंगे इसमें सार से चार मिनट हो चुकी हो और काफी अच्छे से तेल रिलीज हो गया है सबसी एकतम लाजवाब सी होने वली है इसमें डालेंगे थोड़े से कसूरी मेथी या फिर हरे धनी के पत्ती और देखे कितनी जादा लाजवाब लग रही है मैं आपको इन वड़ियों को तोड़ कर भी दिखाऊंगी कि एकदम पनीर की तरह सॉफ्ट हो चुके हैं तो तैयार है हमारी ये गजब की शांदार सी रेसिपी आप इनको रोटी पराठे चावल किसी भी चीज के साथ कभी भी बना सकते हैं हेल्दी भी है टेस्टी भी है और बहुत ही शांदार आप इस रेसिपी से कौन सी रेसिपी सबसे जदा पसंद आई हर रेसिपी एक से बढ़कर एक हेल्दी टेस्टी और यूनीक है पसंद आया तो लाइक कीजेगा शेर कीजेगा और मुझे अपना प्यार देने के लिए चैनल को जरूर जरूर से सबस्क्राइब कीजेगा सर्दियों की और पाल वलक बड़ कीजेगा जरूर झा है।